नेक्स्ट हम देखेंगे principle of interaction between heredity and environment. ये प्रिंसिपल ये कहता है कि कुछ टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट में Heredity फैक्टर्स और एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो है वो एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं। इस वजह से अलग-अलग बच्चों में अलग-अलग तरह का डेवलपमेंट हो सकता है। क्योंकि Heredity जो है वो फिजिकल डेवलपमेंट को ज़्यादा इफेक्ट करता है, तो उससे एक एग्जाम्पल देखेंगे। अब अगर एक बच्चे के पेरेंट्स जो है वो टॉल और स्ट्रांग है, तो उस बच्चे के जीन्स में, उसके DNA में ऑलरेडी ये लिखा हुआ है कि वो टॉल और स्ट्रांग बन सकता है। लेकिन सिर्फ उन जीन्स के वजह से, उस DNA के वजह से वो ऑटोमेटिकली स्ट्रांग नहीं बन जाता, टॉल नहीं बन जाता, क्योंकि उसे अच्छे फूड की भी ज़रूरत है, अच्छा शेल्टर भी चाहिए और अच्छा सा फिजिकल एक्टिविटीज भी चाहिए। तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं वो कंबाइन होते हैं, इंटरैक्ट होते हैं, इसी वजह से वो बच्चा जो है वो टॉल और स्ट्रांग बन सकता है। और इसी तरह अगर इंटेलिजेंस भी एक इनहेरिटेबल फैक्टर है, तो सिर्फ एक बच्चे के पेरेंट्स के इंटेलिजेंट होने की वजह से वो बच्चा ऑटोमेटिकली इंटेलिजेंट नहीं हो जाएगा, क्योंकि उस बच्चे को अच्छा फैमिली Environment चाहिए, उस बच्चे को अच्छा एजुकेशन चाहिए। तो सिर्फ जीन्स या फिर सिर्फ DNA की वजह से वो अपना पोटेंशियल नहीं रीच कर पाता, उसे अदर एनवायरमेंटल फैक्टर्स की भी ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरह से अलग-अलग Hereditary फैक्टर्स और एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो है वो एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं अलग-अलग तरह के डेवलपमेंट में। तो इस Heredity और Environment के बीच में जो इंटरैक्शन है उसे नेचर वर्सेस नर्चर डिबेट भी कहा जाता है। तो नेचर जो है जो हम नेचुरली इनहेरिट करते हैं अपने पेरेंट्स से, और नर्चर जो है जो Environment जिनमें हमें बढ़ने को मिलता है। तो ये है नेचर वर्सेस नर्चर, जिसे interaction between heredity and environment भी कहा जाता है।